तो हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग मैं हूँ अंको रोट स्वागत है آپका मेरे और आपके अपने चैनल कामिक गूगाए पर दोस्तो जैसा कि मैंने कुछ दिनों पहले अपने चैनल पर एक पोल दाला था कि क्या आप लोग चैनल पर एक नई मांगा स्टोरी को देखना चाते हैं तो आप सभी ने हाँ बोला था और आज दोस्तो मैं आपके लिए एक बहुती नई स्टोरी लेकर आया हूँ ये स्टोरी है ड्रेगन बॉल ब्लड लाइन ये ड्रेगन बॉल स्टोरी में आप लोग को काफी जादा मजा आने वाला है दोस्तो ड्रेगन बॉल ब्लड लाइन की बहुती अमेजिग स्टोरि को लिक्काई स्पिंग्स आर्टिस्ट ने और इन से जोड़े लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिये हैं तो जाएए और उन्हें अपना पूरा सपोर्ट दिखाईए उनको ये बताना बिल्कुल मत भूलेगा कि उनकी ये बहुत ही अमेजी स्टोरी और ये कॉंसेट आप लोग को किता जाधा पसंद आया दोस्तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप सब भी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर भी जरू कीजिएगा जिन लोगों ने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें सारी की सारी वीडियो टाइम मिलती रहें तो चलिए दोस्तों भी न देरी कर अपने वीडियो पर आते हैं स्टोरी की शुरुआत में हम वेस सिटी को देखते हैं और आज बहुत ही खुबसूरा शाम का समय है गैलेक्टिक पेट्रोल की लड़ाई और मैजिशन मोरो ने जो कुछ भी किया उसे काफी साल बीच चुके हैं जीतने के बावजूद भी धर्ती के सबसे महान वारियर्स गोकू और वेजीटा उस स्पेस मेनियक के साथ हुई लड़ाई के बाद हमेशा हमेशा के लिए बदल गए गोकू उब को ट्रेंड करने के बाद एक बारी फिर से वेजीटा के साथ ट्रेंड कर रहा है बहले ही हमारे दोनों सेयन वाइडर्स की उमर थोड़ी बहुत बढ़ गई हो पर धर्ती काफी सालों से शान्ती से है और हमारे दोनों ही सेयन फाइडर्स ने अभी हार नहीं मानी है और दोनों ही मल्टिवर्स के सबसे बहतरीन फाइटर बनने की कौशिच में लगे है इसके बाद हम बुलमा और ट्रंक्स को देखते हैं बुलमा और ट्रंक्स किसी की दर देख रहे होते हैं और सभी को हाय बूलते हैं और इस वक्त ये सब भी लोग capsule court में हैं, बुलमा सभी को बताती है कि इस वक्त गोकू और Vegeta अपने new training chamber में training कर रहे हैं, जो कि बुलमा ने बनाया है, तभी हम गोकू और Vegeta को देखते हैं, जो कि एक chamber के अंदर लड़ रहे हैं, तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर कोन कोन आया थ वहाँ पर गोटैन, चीची और क्रेलिन आये थे, इसके बाद वो सब भी लोग गोगु और वेजिटा की ट्रेनिक को देखने लग जाते हैं, गोटैन गोगु को देखकर बोलता है गो डैड, ट्रंकस इस पर बोलता है कि मेरे डैड़ी जीतने वाले हैं गोटैन, चीची बोल की तरफ बढ़ रहे थे, चीची बोलती है कि मैं तो बस खुश हूँ, कि इन लोगों को अपनी ट्रेनिक मिल रही है, जितनी ट्रेनिक की नहीं जुरत है, वो भी धरती को तबहा करे बिना, बुलमा बोलती है वैसे जनों के टूर्नमेंट के बाद, और इस मोरो शक्स से ट्रस्ट कर सकता हूँ, हम लोग इस वक्त गोकू और वेजिटा के बारे में बात कर रहे हैं, कि इन गोकू और वेजिटा की तरफ इशारा करता है, क्योंकि उनकी लड़ाई और दा खतरनाक होती जा रही होती है, बुलमा बोलती है तुम सही बोल रहे हो, पर मैंने 20 से मद ली है, उसकी मदद से मैं यूनिवर्स के सबसे ताकत वर मेटेरियल को इखटा कर पाई, ताकि मैं इसे बना सकूँ, उस मेटेरियल के साथ और मेरे दिमाग के साथ ये बहुत ही असान था, और वो भी सिर्फ एक बटर क्रीम केक की कोश्ट में, इसके बाद हम देखते हैं क गोकू वेजीटा को रुकने के लिए बोलता है, और बोलता है वेजीटा, वेजीटा बोलता है क्या हुआ केकरोट, क्या तुम्हारी बढ़ती हुई उमर की वज़ए से तुम धीमे हो गए हो, ये बात सुनके गोकू गुस्ता आता है, और एक दम से गोकू वेजीटा की न जैसे काफी बड़ा धमाका होता है तभी एकदम से वेजिटा बहुत तीजी से गोकु तक पहुच जाता है और लगातार उसे पंच माने लग जाता है तभी एकदम से गोकु वेजिटा के सामने से गायब हो जाता है और वेजिटा का पंच जमीन पे लग जाता है जमीन एकद से इंस्टन टेलीपोटिशन का इस्तमार करके वहाँ से गायब हो जाता है हम देखते हैं कि गोकु कामेह मेह बनाता है वेजिटा बोलता है नहीं ऐसे रखता है कि वेजिटा फस गया गोकु का अटाइक बस वेजिटा तक पहुच गया था पर तबी एकदम से वेजिटा भी इंस्टन टेलीपोटिशन का इस्तमार कर जाता है और एकदम से गोकु के सामने पहुच आता है और इसके बाद वो एक बहुत ही जबर्दस पंच मना के गोकु को मारने में कामयाब हो जाता है वो बोलता है कैकरोट आज नहीं गोकु पीछे जाके बहुत जोर से टकराता है और इसकी बाद गोगो चिलाता है वो बोलता है वेजीटा उससे मुझे दर्द हुआ वेजीटा ये सुनके बस मायल करता है वेजीटा बोलता है ये खत्ब हो चुका है कैकरोट ये राउन मैंने जीत लिया गोगो एकदम से चिलाता है और बोलता है ये सही नहीं है वेजीटा मैं भूल गया था कि तुम इसने टेलीपोर्टिशन का इस्तमाल कर सकते हो मुझे एक रीमेज चाहिए वेजीटा बोलता है ये मेरी गलती नहीं है कि तुमने अपने डिफैंस को कम कर दिया था जो कर कहीं के गोकू बोलता है अरे नहीं तुमने मुझे हरा दिया एक दम से गोकू खुश होता है और बोलता है कि चलो फिर से करते हैं वेजिटा खुश होता है और बोलता है कि मुझे कोई दिक्कत नहीं है इसके बाद गोकू और वेजिता दोनों ही ट्रांस्वाम हो जाते हैं और एक बारी फिर से दोनों रणने के लिए त्यार होते हैं इसके बाद हम बुल्मा को देखते हैं बुल्मा की मशीन वार्निंग दे रही होती है बुल्मा बोलती है गाईस आज के लिए बहुत हो गया इस चेंबर में बहुत सदा एनरजी रखती है जो कि एक दिन के इस्तमाल के लिए अलरड़ी बहुत सदा हो चुकी है तो जाओ और ना लो गोगो और वेजीटा दोनों ही ये बास उनकी काफी हरान होते है और वेजीटा इसके बाद पावर डाउन कर लेता है गोगो खुशो कर बोलता है वेजीटा तुमने सुना बुल्मा बोल रही है कि तुम्हारे अंदर से बद्बू आती है वेजीटा गुसे में बोलता है चुपो जाओ के करोट इसके बाद हम देखते हैं कि बुल्मा की मशीन खुलती है और गोटेन और ट्रंक्स भार इंतजार कर रहे होते है ट्रंक्स अपने फादर को देखकर बोलता है डैड वो कमाल था गोटेन थोड़ा सा नराज लग रहा होता है वो बोलता है डैड आपने उन्हें जीतने दिया ना वेजीटा गोटेन की जैसे ही ये बास सुनता है एक दिम से वो नराज हो जाता है और गोटेन का अफ़जार डर जाता है गोटेन डरते हुए बोलता है वेजीडा सर मैं आपकी बेस्ती नहीं करना चाता था ट्रंक्स को इस बात पे बहुत साथ गुस्सा आ जाता है वो बोलता है गोटेन तुम्हारे कहने का क्या मतलब है गोटेन अपने फादर के पास जाता है और बोलता है डैड आपने उन्हें हिट करने दियाना गोकु भी इस बात पे हसने लग जाता है जैसे कि वो जान बूच कर हा रहा हो ट्रंक्स को बहुत सदा गुस्सा आने लग जाता है वो बोलता है कि तुम्हारे कहने का मतलब क्या है क्या तुम ये कहना चाते हो कि तुम्हारे फादर मेरे फादर से जादा स्ट्रॉंग है क्या तुम कोई पागल हो गोटन बोलता है कि ये बात सच है ये बात हमेशा से सच है मेरे फादर टूर्णमेंट आफ पावर में भी ज्यादा लंबे समय तक टिके रहे थे टूर्णमेंट बोलता है अच्छा ऐसा है मेरे फादर ने मोरो को पीट दिया था जब तुम्हारे फादर अल्रेडी हार चुके थे गोकु एकदम से लड़ाई के बीच में आता है और दोनों से बोलता है कि दोनों आप शांत हो जाओ वेजीटा और मैं एक दूसरे को पूछ करते हैं आज हम दोनों जो भी हैं वो एक दूसरे के साथ राइवेलरी की वज़ासी ही है वेजीटा वहाँ से जाने लग जाता है और बोलता है कि ये सब बहुत हो गया मेरा सर दर्द हो रहा है ट्रंक्स चलो यहां से चलते हैं गोकु भी वहाँ से जाने लग जाता है और बोलता है गोटैन और गोकु कैपसुल कॉर्प से बाहरा आ रहा होते है और गोटैन पर आपनी बात कर रहा होता है। वेज़ी टा गया ह। गोकू और वेजीटा दोनों ही अपने बच्चों से सेम बात कर रहे होते हैं और दोनों बोलते हैं कि अब समय आ गया है कि तुम लोग धरती की रक्षा करो गोटैन कफी चॉक जाता है वो बोलता है रוכो क्या वेजीटा टरंग्स को फिर से समझा था है और बोलता है कि समय आ गया है कि तुम प्लैनेट की रक्षा करो प्रंक्स पूछता है कि इससे आपका क्या मतलब है आप क्या कहना चाहते हैं वेजीटा बोलता है कि एक ऐसा समय जरूर आएगा जब मैं यहाँ पर नहीं होगा कहकर ओट भी गोटैन से इसी बारे में बात कर रहा है गोटैन बहुत ही हैरानी से गोगु से पूछता है कि पर मुझे धर्ती की रक्षा करने की क्या सोरत है आप मुझे मिलियन टाइम जादा ताकतवर हो गोगु बोलता है नहीं अगर तुम ट्रेनिंग शुरू करो और अपने आपको पूछ करो तो मैं तुमसे जादा ताकतवर नहीं रहूँगा वेजीटा और मैं इस दुनिया के लिए जो कर सकते थे वो हम कर चुके है और अब तुम्हारी और ट्रंक्स की बारी है गोटन बोलता है धर्ती का रक्षक ट्रंक्स बोलता है कि तो आप मुझे क्या बनना है क्या आप चाते हो कि मैं एक हीरो बनूँ वेजीटा बोलता है नहीं ट्रंक्स तुम्हें एक वारेर बनने की सौरत है एक असली सैयन जब तुम एक छोटे बच्चे थे तब तुम ओल्डरेडी सूपर सीयन की लेजनरी ताकत का स्वाच चक चुके हो वो भी बिना किसी एफट के एक ऐसा काम जो करने में मुझे मेरी आदी जिन्दिगी लग गई पर क्या तुम सच में ये चाते हो कि वो तुमारी पीक बनके रह जाए गोकु बोलता है कि मैं जानता हूँ कि मेरा बैटल के लिए प्यार कभी खतम नहीं होगा पर सभी को पता होना चाहिए कि कब साइड हटने का समय आ गया है धरती काफी सालों से शांती से है पर ऐसा नहीं है कि ये हमेशा ही शांत रहेगी शायद तुम समझ रहे होगे गोटैन पूछता है कि क्या आपको लगता है कि अगर मैं ट्रेनिंग करता रहूं तो मैं आपके पावर के लेवल तक पहुच पाऊंगा याने कि गौड्स की ताकत तक गोगु बोलता है कि बिल्कुल पर इस तरीके से तुम आगे नहीं बढ़ पाओगे क्या तुम सूपर सेयन से आगे जा सकते हो बीरा ट्रंक्स के साथ फ्यूज करे गोटैन इस बात पर शर्मिन्दा होने के बचाए कुछ भी नहीं कर पाता इसके बाद हम एक बंचर इलाके को देखते हैं तो एक एनाउंसर को देखते हैं जो कि इस टोरी में एक तरीके से हमारा नरेटर है गोकु और वेजीटा की बात को कुछ घंटे बीच चुके हैं और गोटैन और ट्रंक्स एक बंचर इलाके में मिलते हैं ताकि वो अपने ट्रेनिंग को शुरू कर सके इसके बाद हम ट्रंक्स और गोटैन को देखते हैं ट्रंक्स बोलता है गोटैन हमारे फादर सही बोल रहे थे हमें आगे आना होगा ताकि हम धर्ती के रक्षक बन सके गोटैन काफी निराश रगरा होता है वो बोलता है कि मेरे फादर ने धर्ती को तब ब человека बचाया था जब वो एक बच्चे थे पर बू के बाद हमें कोई चांस मिला ही नहीं ट्रंक्स बोलता है कि हमें उनसे भी साहत ताकतवर बन ना होगा याने कि सुपर से और गाट्स से भी साहत ताकतवर GoTan बोलता है कि बिलकुल सही draft चलो हमारी training शुरू करते हैं Trunks एक बात याद रखना कि मैं तुम्हारे लिए easy नहीं होने वाला Trunks बोलता है तुम्हें कहने की जोरती नहीं है GoTan GoTan और Trunks अपने training शुरू करने के लिए तयार होते हैं दोनों एकदम से ट्रांस्फॉर्म होकर सूपर सेन की फॉर्म में चल जाते हैं और इसके बाद वो अपने ट्रेनिंग शुरू करते हैं दोनों एक दूसरे पे लाते गुसे बरसानी लग जाते हैं और इसके बाद हम देखते हैं कि ट्रंक्स के पीछे एक ब्लास शूट करता ह जिससे गोटन बच जाता है गोटन और टरंक्स की बहुत ही इंटेंस ट्रेनिक शुरू हो चीकी है और दोनों ही एक दूसरे पर बिल्कुल भी रहम नहीं कर रहे होते हम देखते हैं कि लडाय में गोटन एकदम से टरंक्स के पीछे एक ब्लास शूट करता है प्रंक्स टॉक जाता है और गोटन के अटेक से खुद को नहीं बचा पाता इसके बाद हम कैप्सुल कॉर्प में वापस आते हैं हम देखते हैं कि बुल्मा की एक मशीन बीप कर रही होती है बुल्मा बोलती है ये तो काफी अजीब है ये मशीन क्यू बज रही है पर क्या ये फ्रेंडली है या फिर धरती अब किसी बड़े खतरे में है ये हम जानेंगे नेक्स वीडियो में क्योंकि दोस्तों आज की ये वीडियो ही पर खतम हुचाती है मुझे नीचे कमेंट करके बताईए कि आज की ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी क्या आपको ये नई मांगा पसंद आ रही है आपके जो भी वीडियो हो मुझे नीचे कमेंट में सरूर बताईएगा और दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिलकूर मतभूत देगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरू कीजेगा जिन लोगों ने पितक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि उन्हें सारे की सारी वीडियो च्टाइब बढ़ाएं मिलती रहे तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मैं मिलता हूँ आप लोग अपनी नेक्श वीडियो के साथ अब तक के लिए बाई दोस्तों और थेंक्स वाचिंग